स्वागत है आप सबका एक और नए video में। और इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने email ID का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो video को देखिए स्टेप बाय स्टेप, जिससे कि आप भी अपने पासवर्ड को आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कैसे पासवर्ड को चेंज किया जाता है। तो सबसे पहले तो आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जाना होगा यहाँ पे, और क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको यहाँ पे देखिए साइड में यहाँ पे आपका ईमेल जितना भी होगा दिखाई दे रहा होगा email ID. तो यहाँ पे जो भी आपको email ID का पासवर्ड चेंज करना है उसको सेलेक्ट करना होगा, और यहाँ पे जैसे सेलेक्ट करेंगे वो email ID यहाँ पे आ जाएगी। अब उस पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे उस email ID पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए दिखा रहा है मैनेज योर गूगल अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब देखिए इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने थोड़ा सा लोडिंग होगा और इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। फ्रेंड्स, video अगर पसंद आएगा तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम आपके लिए ऐसे video लाते रहें। तो चलिए आपको यहाँ पे आना होगा, देखिए सिक्योरिटी में आपको आना होगा यहाँ पे। तो सिक्योरिटी में आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया आपके सामने। थोड़ा सा नीचे आना होगा और आपको यहाँ पे नीचे आना होगा और देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है sign in into the Google, इनमें आपको इस पासवर्ड पे क्लिक करना होगा। अब जैसे पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आपको मांगा जाएगा कि आपका अपना जो पासवर्ड है उसे एंटर करिएगा उस email ID का। तो फिलहाल आपको अगर आपको पासवर्ड पता नहीं है तो यहाँ पे आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना होगा। तो देखिए हमें पता नहीं है तो हम एक डेमो बता रहे हैं दोस्तों, हमें पासवर्ड अपना पता है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है इंटर योर लास्ट पासवर्ड, यानी कि आपका जो अंतिम पासवर्ड है उसे भी आप यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा, जिससे कि आपके अकाउंट को एक्सेस किया जा सकता है। तो देखिए ये भी अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ट्राई अनदर वे पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। अब देखिए यहाँ पे जैसे आप क्लिक ही आप ट्राई अनदर वे पे क्लिक करेंगे, आपके सामने देखिए इस प्रकार का आ गया। देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है change password to sign in, और यहाँ पे आपका email ID आ जाएगा और यहाँ पे आपको क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक करना हो और आपको यहाँ पे आठ अक्षर का कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है, उससे ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। हमने पासवर्ड को पहले ही लिख लिया था और यहाँ पे हमने पासवर्ड को सिर्फ पेस्ट कर दिया है। और यहाँ पे आप एक बार देख लीजिएगा शो पासवर्ड पे क्लिक करके कि आपका पासवर्ड जो है वो आखिर में सही है या फिर नहीं। तो चलिए हम यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए अपना पासवर्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ पे आपको सेव पासवर्ड पे क्लिक करना होगा। अब जैसे सेव पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने ये देखिए यहाँ पे मैसेज आ गया, योर गूगल अकाउंट इज़ जो है वो अपडेटेड के लिए यहाँ पे आ चुका है। और यहाँ पे देखिए अब आपके सामने आ जाएगा असल पासवर्ड, जिसको आपको नया पासवर्ड क्रिएट करना है। जो पहले पासवर्ड आपने डाला वो टेम्परेरी था, उसे आप कहीं लिख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको एक बोला जाएगा कि न्यू पासवर्ड क्रिएट करिएगा, जिससे कि आप अपने अकाउंट में उसे रहने देते हैं।
और यहाँ से आपको पुराना वाला पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है न्यू पासवर्ड, और यहाँ से आपको एक न्यू पासवर्ड क्रिएट करना है, जिससे कि दोस्तों आपका जो पिछला जो पुराना पासवर्ड था वो हट जाएगा और यह न्यू पासवर्ड आपके ईमेल आईडी पे लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। जो आपने पहले पिछले जो आपने जो पीछे पासवर्ड डाला है वो टेम्परेरी पासवर्ड था, तो उसको भी लिख लीजिएगा और इसको भाई आप लिख लीजिएगा, क्योंकि ये असल पासवर्ड होने वाला है आपके ईमेल आईडी का। यहाँ पे हम आप एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेलेक्ट करेंगे। ये जो पासवर्ड आपने ऊपर डाला है वही पासवर्ड आपको नीचे डालना है और ध्यान से आप पासवर्ड को देख लीजिएगा और यही आपका असल पासवर्ड होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है चेंज पासवर्ड, आपको यहाँ पे चेंज पासवर्ड पे यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो देखिए यहाँ पे चेंज पासवर्ड पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने दिखाई दे रहा है योर पासवर्ड वाज चेंज्ड। यहाँ पे पासवर्ड चेंज हो चुका है और ऊपर में देखिए यहाँ पे यहाँ पे चल रहा है ग्रीन में। तो इसे पूरा हो जाने दीजिए इसको। और देखिए अपने आप आपको ऑटोमेटिक डायरेक्ट आपको यहाँ पे ला दिया है। और यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है पासवर्ड चेंज ग्यारह बज के दो मिनट और ऊपर देख सकते हैं आप टाइमिंग ग्यारह बज के दो मिनट। तो ऐसे में आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो देखिए मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पे चेंज कर लिया है बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों देख सकते हैं पासवर्ड आप ऐसे चेंज कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जो भी बताइएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।